नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गर्मियों में अपने पौधों को मरने से कैसे बचाएँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत किए देते हैं। पौधे पर पूरी तरह से हम मेहनत करते हैं, उसकी केयर करते हैं, फिर वो पौधा सूख जाए तो यह समस्या बड़ा ही विकराल रूप ले लेती है। तो उन्हीं समस्याओं में से है गर्मियाँ जो कि हमारे पौधे पर अटैक करती है, यानी धूप। धूप में हमें अपना पौधा कितना रखना चाहिए यह भी हम इसी वीडियो में आपको बताएँगे। उससे पहले हम आपको बताएँगे जो ये जास्मिन का पौधा आप देख पा रहे हैं, जो कि मोगरा प्लांट है, इस पर जो कि फूल आए हुए हैं वो धूप की वजह से सूख चुके हैं। अब इस पौधे पे से हमें ये फूल हटा देने होंगे ताकि दूसरा फूल भी हमारा इसी समस्या में ना रहे। इसके अलावा जो कि ये जो पौधा सामने आप देख पा रहे हैं, जो कि सदाबहार का पौधा रखा हुआ है, सदाबहार के पौधे पर बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हुई है और उस पर देखिए अभी मैंने कुछ देर पहले इस पौधे में पानी डाला हुआ है। पानी भी हमें सुबह शाम और दोपहर में भी पानी डालना चाहिए। दोपहर में पौधों में पानी कम डालना चाहिए क्योंकि उनके रूट्स गलने के ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं, तो हमें पानी दोपहर में कम देना चाहिए अपने पौधों में। सुबह पानी हमें छः बजे से लेकर करीबन सात बजे तक हम अपने पौधों में आसानी के साथ पानी दे सकते हैं। इसके अलावा आप ज़्यादा से ज़्यादा दोपहर में आप हल्का सा ही पानी अपने पौधे में दीजिए, क्योंकि हल्का पानी पौधे में हम जब डालेंगे दोपहर में तो हमारा पौधा भी स्वस्थ रहेगा और ना ही गलने के ज़्यादा चांसेस बनेंगे। इसके अलावा शाम को पानी हम अपने पौधों में लगाएँ तो जब शाम हो जाए तो अच्छी तरीके से हम अपने पौधों में पानी दे सकते हैं। पौधे में ज़्यादा भी पानी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी जितनी दोपहर में हमारे पौधे पर प्रॉब्लम आती है। तो ये इन चीज़ों को, छोटी-छोटी चीज़ों को हमें ध्यान में रखते हुए अपने पौधे की केयर करनी होगी। जब हम ऐसा कर लेते हैं तो हमारे पौधे पर फूलों की कमी बिल्कुल नहीं रहेगी। जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये सदाबहार के पौधे पर ढेरों फूल आए हुए हैं। इसी तरह से आपके सभी पौधों पर फूल आना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा पौधे की जो कि मिट्टी है यानी सॉइल को इस तरह की रखनी चाहिए। इसमें मैंने कुछ देर पहले ही इसमें पानी डाला हुआ है, तो पानी अच्छी तरीके से अभी सोखा नहीं है क्योंकि मिट्टी में अभी नमी है। जब पानी हल्का सूख जाएगा तो मिट्टी में टाइटपन आ जाएगा। इसके अलावा जो कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये कुछ पौधे और भी रखे हुए हैं, तो ये भी बहुत पौधे काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं।
तो इन पौधों को भी हमें लगाना चाहिए, जैसे इंडोर प्लांट आप देख पा रहे हैं, ये बहुत ही सुंदर पौधा है दिखने में, तो इसे भी हमें अपने गार्डन में लगाना चाहिए। तो इसके अलावा इसकी केयर भी कुछ खास नहीं है, इसकी हल्की सी इसमें बस पानी डलता रहे तो पौधा हमेशा ही ग्रोथ करता रहता है। ये जो आप देख पा रहे हैं ये एलोवेरा है, इसमें मैंने एक पौधा लगाया हुआ था, इसमें से दो पौधे और बाहर निकल कर आए हैं। इस पौधे की कंडीशन ये है, गर्मियों में ये जो कि आप काला सा दिख रहा है और कुछ इनकी जो पीला सा पड़ रहा है, तो ये धूप की वजह से ही पड़ रहा है। तो अब हम ऐसा क्या करना चाहिए, अपने पौधे हमें कहाँ रखने चाहिए ताकि हमारे पौधे ग्रीन रहें। इसके लिए आप ग्रीन नेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रीन नेट में पौधे रहेंगे तो आपके पौधे ख़राब होने का कोई चांस नहीं बनता। तो इसलिए हमें अपने पौधों या तो ग्रीन नेट में रखने होंगे या आपका बगीचा हो, बगीचे में भी हम बगीचे में जब हम इन पौधों को यानी रख देते हैं तो पौधे की जो ग्रोथ है वो बहुत बढ़ने लगती है, पौधा अधिक फूल देने लगता है। यदि बगीचा नहीं है तो हमें जो टेरेस गार्डन है तो उनके लिए भी हमें जो कि ये छत है तो इस पर भी पौधों के साथ साथ हमें अपनी छत पर पानी डालना होगा। वो इसलिए डालना होगा, पौधों में तो हम पानी दे देते हैं, कुछ देर के लिए हमारे पौधे सही से लगने लगते हैं। उसके साथ साथ ही जितना पौधा तपता है धूप से, उतना ही हमारी जो कि छत है वो ही तपती है। फिर वही छत हमारे पौधे पर सीधा असर करती है, जो कि वो गर्म हो जाती है तो नीचे से पौधे की जो कि रूट्स होती हैं वहाँ पर अटैक करती है। तो इसलिए ही हमें अपने पौधों में पानी डालते ही छत पर भी पानी डालना होगा ताकि छत है जो कि ठंडी बनी रहे। जब हम ऐसा कर लेते हैं तो हमारे पौधे का कुछ बिगड़ नहीं सकता, पौधा बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। मैं अपने छत पर साथ ही साथ पौधों के पानी डालता हूँ ताकि छत ठंडी बनी रहेगी तो पौधे पर कोई असर नहीं होगा, पौधे हमारे ज़्यादा फूल देने लगेंगे। तो ऐसा हमें हमेशा ही करना चाहिए, खास करके गर्मियों में तो हमें ऐसा करना ही चाहिए। जब हम ऐसा कर लेते हैं तो हमारा पौधा स्वस्थ रहेगा और पौधे की जो पत्तियाँ होती हैं वो बिल्कुल पीली पड़कर नहीं झड़ेंगी, ना ही जो कि पौधे पर फूल आते हैं वो झड़ जाते हैं, कुछ बड्स बनते हैं और वो गिर जाते हैं। तो ये समस्या पौधे से बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी।
इसके अलावा पौधे पर सुबह की धूप आ जाए थोड़ी बहुत तो कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आप हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.